Darbhanga airport पर कई परेशानियाँ झेलते हुए और घोर असुविधाओं के बीच उड़ान भरने वाले यात्रियों के लिए कई राहत की खबरें हैं। Airport authority of india और भारतीय वायुसेना संयुक्त रूप से कई पहल करने जा रहे हैं, जिससे इसी महीने यात्रियों को कई समस्याओं से निजात मिल जाएगी। उड़ान योजना के तहत संचालित बिहार का Darbhanga Airport देश भर में नंबर वन पर काबिज है। यात्रियों की संख्या और आमदनी के मामले में इसने देश के कई बड़े कॉमर्शियल एयरपोर्ट्स को भी पछाड़ दिया है। इस वीडियो में हम आपको एयरपोर्ट पर किए जा रहे यात्री सुविधा के कुछ इसी तरह के कामों के बारे में बताने जा रहे हैं, तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा, स्किप करके कहीं मत जाइएगा। सबसे पहले हम आपको एन एच पाँच सौ सत्ताईस बी सड़क पर लेकर चलते हैं, जहां से एयरपोर्ट के टर्मिनल को जोड़ने के लिए एक Bridge बनाया जा रहा है। इस Bridge की तरक्की कितनी हुई है और ये कब तक बन के तैयार हो पाएगा, ये हम आपको दिखाते हैं। एयरपोर्ट के कैनाल पर बन रहे इस Bridge का काम अब अंतिम चरण में है और इसी महीने यानी अप्रैल में इसे यात्रियों के लिए खोल दिया जाएगा। अभी तक यात्री एन एच पाँच सौ सत्ताईस बी सड़क से करीब 300 मीटर तक अपने सामान ढोकर पैदल चलते हैं, धूप और बारिश झेलते हुए। इस Bridge के बन जाने के बाद ये दूरी महज 50 मीटर रह जाएगी और इसके अलावा इस Bridge के ऊपर एक शेड बनाया जाएगा, जिससे यात्री धूप और बारिश से बच सकेंगे। Darbhanga Airport से उड़ान भरने वाले यात्री जो दूसरी सबसे बड़ी समस्या का सामना करते हैं वो है यहाँ पार्किंग स्पेस का न होना। अब जिला प्रशासन ने इसके लिए भी जगह तलाश ली है और जल्द ही पार्किंग स्थल का निर्माण कराया जाएगा। दरअसल भारतीय वायुसेना के कैंपस से लगे वन विभाग की एक ज़मीन है, जिसको जिला प्रशासन ने एयरपोर्ट के पार्किंग के लिए चिन्हित किया है। जल्द ही इस ज़मीन पर पार्किंग स्पेस बन जाएगा, जिससे लोगों को वाहन पार्क करने में काफ़ी सुविधा हो जाएगी। एन एच पाँच सौ सत्ताईस बी सड़क पर लगने वाले जाम से निजात दिलाने के लिए जिला प्रशासन एक और बड़ी कार्रवाई करने जा रहा है। अब एन एच पाँच सौ सत्ताईस बी से पश्चिमी तरफ Darbhanga बस स्टैंड का मुख्य द्वार बंद किया जा रहा है। इसकी जगह बस स्टैंड के दक्षिणी दिशा में एन एच सत्तावन से लगे हुए गेट को मुख्य द्वार के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। इसके बाद एन एच पाँच सौ सत्ताईस बी सड़क पर लगने वाले जाम से भी निजात मिल जाएगी। जिला प्रशासन ने इसको लेकर भी कार्रवाई शुरू कर दी है और बस स्टैंड के भीतर दक्षिणी द्वार की तरफ मिट्टी भराई का काम चल रहा है। Airport authority of india की ओर से Darbhanga Airport से यात्रा करने वाले लोगों को अस्थायी तौर पर ये सुविधाएं दी जा रही हैं, क्योंकि आने वाले दो तीन सालों में Darbhanga Airport का स्थायी टर्मिनल भवन बन जाएगा। उसके बाद से airport authority of india भारतीय वायुसेना को लीज पर ली गई ज़मीन वापस कर देगा और एन एच पाँच सौ बी सड़क से एयरपोर्ट की कनेक्टिविटी अपने आप खत्म हो जाएगी। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिथिला की ऐसे ही पॉजिटिव खबरें देखने के लिए वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।